खबर की जो बीते 24 घंटे से देश की सबसे ज्यादा चर्चित खबर रही। जी हां, हम बात कर रहे हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के संन्यास की। कल करीब 9 बजे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ट्वीट किया कि वो सोच रहे हैं कि सोशल मीडिया से संन्यास ले लें। जी हां, सोशल मीडिया के अपने तमाम इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर से छोड़ देने की बात उन्होंने कही रविवार को, और इसके बाद ये पूरे देश में चर्चा का विषय बन गया। सोशल मीडिया पर ट्रेंड चलने लगा। लेकिन फिर आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उस संन्यास लेने वाली ट्वीट का खुलासा किया, जिसके बाद सभी अब यही सोच रहे हैं कि बेवजह घबरा गए थे और बेवजह की इस पर राजनीति भी शुरू हो गई थी। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जो आज ट्वीट किया है वो हम आपको दिखा रहे हैं। ये कल की ट्वीट, रविवार को सोशल मीडिया छोड़ देने की सोच रहा हूं, ये प्रधानमंत्री ने कहा और आज खुलासा किया कि वो चाहते हैं कि प्रेरणादायक जो कहानियां हैं महिलाओं की, उन कहानियों से उन्हें अवगत कराया जाए और उनमें से कुछ ऐसी प्रेरणादायक महिलाओं को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अपने सोशल मीडिया अकाउंट को हैंडल करने की एक दिन की जिम्मेदारी सौंपें ताकि वो समाज को कुछ सकारात्मक संदेश दे पाएं। महिलाओं के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एक दिन के लिए अपना सोशल मीडिया अकाउंट उनके हवाले करेंगे, लेकिन बिहार की पूर्व मुख्यमंत्री राबड़ी देवी, जी हां, महिला मुख्यमंत्री बिहार की, जिन्होंने इस ट्वीट को लेकर प्रधानमंत्री पर हमला बोला और इस पर भी राजनीति हुई। तो राजनीति में आरजेडी नेता क्यों पीछे रहे? बिहार की पूर्व मुख्यमंत्री आरजेडी नेत्री राबड़ी देवी ने इस ट्वीट पर प्रतिक्रिया दी और प्रहार किया नरेंद्र मोदी पर। सुनाते हैं आपको।
भागना चाहिए उनको। जनता से तो भागिए रहे हैं, चैनल से भी भागना, झूठ झूठ पर झूठ बयानबाजी कितना दिन चलेगा? कितना सरकार, राज्य सरकार हो चाहे देश का सरकार हो, बिहार के ठगते रहेगा, देश के ठगते रहेगा। झूठा बयानबाजी करके हई कर देंगे, हम कर देंगे, पंद्रह लाख रुपया गरीबों के खाता में जाएगा, उतना गरीबों के खाता में आया।
दिल्ली जल गया और दिल्ली जल गया।
बहाली दो करोड़ लोगों को हर साल बहाल करेंगे, कहाँ हुआ? कुछ तो नहीं हुआ।
तो जवाब देने से भाग रहे हैं, ये आरोप पूर्व मुख्यमंत्री आरजेडी नेत्री राबड़ी देवी का। हालांकि जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सोशल मीडिया से संन्यास को लेकर खुलासा किया तो सभी भौचक्क रह गए और सभी इसकी तारीफ कर रहे हैं। फिर एक और ट्रेंड शुरू हो गया, सैल्यूट इंस्पायरिंग जो महिलाएं हैं उनको लेकर।